इसकल तक रूम बीस जार रुपे तक भिक रहे थे आज पचास जार से सवा लाख रुपे आप साइट पे देख सकते हैं जिसमें करीब 30-40 जार लोग बाहर से आने की गिंती है और यहां एमदागाद में रूम सिर्फ पांच जार रूमी है लोग कैसे भी करके यहां पहुंचना जाते हैं जिनको फ्लाइट की टिकिन नहीं मिल रही है वो बायर रोड भी प्लान करके 18 तरह तक यह राज को झाल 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 कर दो लोग दुबई से साउथ आफरीका से और ऑस्टिलिया से भी लोग आना चाहरा है यह मैच को देखने के लिए है तो कल राज से ही जो कल तक रूम बीस जार रुपे तक भी करहे थे आज पचास जार से सवा लाक रुपे आप साइट पे देख सकते हैं कि रूम के बाड़े हो गए है तो क्योंकि आज जो यहां गुजरात की जो स्टेडियम की एमदावाद की स्टेडियम की कैपेसिटी है वो एक लाग बीस जार फ्रेक्शन को की है जिसमें करीब 30 से 40 जार लोग बाहर से आने की गिंती है और यहां एमदावाद में रूम सिर्फ पांच जार रूमी है और पूरे गुजरात में स्री सार से फाइस सार के दस जार रूम है इसकी जान करके 18 तरह तक यह राज को पहुंचने का प्लान कर रहे है सर अभी करण स्टेटस क्या है कि रूम एमदाबाद में अवेइबल मिल रहे है या नहीं मिल रहे है तो अब जैसे कल रात को मेंच फाइनल हो जाती है उसके बाद रूम का बुकिंग डालते है तो अब जैसे से टिकीट लोकों के हाथों में आए कि ऐसे से रूम के बुकिंग ज्यादा होते जाएंगे दामों में जिसे चीज़र चार सो से पांसो परसंद तक की बड़त्री आज रूम में देख रहे हैं कि जो बीस जार के रूम है आज वो लाक रूमें के रूम भिक रहे है तो कर दो कर दो कर दो